नई Bahu banayegi 30 minute में chulhe par 1000 rotiya. दोस्तों, आपने ये सुना तो होगा ही, जहां घर में चार बर्तन होते हैं खटकते जरूर हैं, पर क्या होगा जब घमंडी जेठानी की अमीर देवरानी घर में आएगी और सारा ससुराल उसे सर पर चढ़ा कर रखेगा, तो चिंगारी कहीं ना कहीं से तो निकलेगी ही। अब जेठानी देवरानी के साथ क्या करेगी, ये जानने के लिए हम आगे बढ़ते हैं। <laughs> मुझे पूरा यकीन है ये रस्म मेरी बहू ही जीतेगी। हाँ भाभी, मैं भी आपकी साइड हूँ, याद रखना आपको भैया को इस रस्म में हराना है।
अरे अरे ये क्या, सब नई बहू की साइड है, मेरी तो किसी को फिक्र ही नहीं है, है ना माँ पापा? और भाभी आप भी।
अरे मैं तो अपनी नई बहू से बहुत ज्यादा प्यार करती हूँ, मेरी तो लाडो रानी है। ये बहुत कर लिया तेरे जैसे नालायक को प्यार, अब मेरी बहू की बारी है।
देखा देखा भाभी आपने, आप कुछ बोलोगे या नहीं?
अरे ऐसे कैसे, मैं हूं ना तुम्हारे साइड, चाहे सब नई बहू की तरफ हो जाए, लेकिन मैं हमेशा तुम्हारी तरफ ही रहूंगी। जब से ये नई बहू आई है सब लोग इसी के ही गुण गा रहे हैं। इसको तो मैं बताऊंगी कल जब रसोई में जाएगी।
अरे अब सब नई बहू के साइड में है तो मैं सोच रहा था मैं भी हो जाऊं। <laughs> पर चल शौर्य, मैं तेरी तरफ आ जाता हूँ।
बहुत बड़ी मेहरबानी पापा आपकी। चलो इस रस्म को तो अब शुरू करते हैं।
ठीक है, पर जैसा माँ जी ने कहा है, जीतेगी तो उनकी नई बहू ही, यानी कि मैं। <laughs> तभी अंगूठी की रस्म शुरू होती है, जिसमें सबसे पहले तीनों बारी में पल्लवी अंगूठी निकालकर जीत जाती है। ये बल्ले बल्ले, मैं तो तीनों बार जीत गई शौर्य। हम्म, ये नई बहू बहुत ज्यादा उछल रही है क्योंकि ये सब लोग उसे ज्यादा शह दे रहे हैं, लेकिन मैं इसे बिल्कुल शह नहीं देने वाली। देखा, मेरी नई बहू ही जीत गई। अच्छा, बहुत टाइम हो गया है, मेरे बहू बेटे ने आराम नहीं किया है। कीर्ति, अपनी भाभी को जूस वगैरह पिला दे, कहीं कमजोरी ना आ जाए। बहू, तुझे कुछ खाना है क्या? हाँ माँ जी, कुछ चटपटा नमकीन सा खाने का मन कर रहा था। चटपटा नमकीन सा? बड़ी बहू, जा मेरी नई बहू के लिए नमकीन चटपटी मैक्रोनी बना लिया, आज हम खिला देते हैं, फिर तो तू ही हमारी सेवा करने वाली है ना पल्लवी बहू। हाँ माँ जी। ये सुनते ही अनीता गुस्से से रसोई में जाकर कढ़ाई को गैस पर पटक कर रखती है। ये सब खुद को क्या समझते हैं, और नई बहू कौन सी किसी ग्रह की महारानी है जो उसको पहले जूस फिर मेरे से मैक्रोनी बनवा कर दी जा रही है। छोड़ूंगी नहीं इस देवरानी को तो मैं, कल सुबह सुबह चूल्हे पर इसकी लंका लगवाऊंगी। अरे भाभी, आप खुद से क्या बड़बड़ा रहे हो? मैक्रोनी बनी नहीं? कितनी देर हो गई आपको, कहीं भाभी भूखी ना सो जाए। ये सुनकर अनीता फिर मुंह चढ़ा लेती है और बाहर मैक्रोनी लेकर आती है, जिसे नई बहू खा लेती है। सब अपने अपने कमरे में चले जाते हैं। अगली सुबह अनीता छह बजे उठकर ही पल्लवी के पास आती है।
बहुत देर हो गई है पल्लवी, अब उठ भी जाओ। याद है ना आज तुम्हारी पहली रसोई है। याद रहे कोई गलती ना हो, क्योंकि माँ जी गलतियों पर जल्दी गुस्सा हो जाती हैं। मुझे तो डर लग रहा है, आप मुझे बता दो क्या क्या करना है, मैं फटाफट नहा कर कर देती हूँ। देखो, यहाँ एक रस्म है कि नई बहू पहली रसोई में चूल्हे पर तीस मिनट के अंदर हजार रोटियां बनाती है। मुझे भी आकर बनानी पड़ी थी। अब तुम इस बारे में माँ जी से कोई जिक्र मत करना, वरना गुस्सा करेंगी, क्योंकि ये सब उन्होंने मुझे तुम्हें समझाने को कहा है। तुम फटाफट हजार रोटी बनाकर तैयार कर दो, सुबह भी और रात में भी। क्या दीदी, ये कैसे पॉसिबल है? गैस पर भी तीस मिनट में हजार रोटी नहीं बन सकती और आप मुझे चूल्हे पर बोल रही हो। इतनी देर में तो मुश्किल से डेढ़ सौ रोटी बना पाऊंगी और चूल्हे पर पता नहीं कैसे होगा, मैंने कभी नहीं बनाया। देखो, इस घर में टिकना चाहती हो तो पहले इस रस्म को तुम्हें निभाना होगा, चाहे कैसे भी करो, वरना माँ जी तुम्हें परफेक्ट बहू का ताज नहीं देंगी। ये सुनकर पल्लवी नहा धोकर छत पर चली जाती है और अनीता हजार रोटी बनाने का सामान उसे दे आती है। इसी के साथ पल्लवी जैसे तैसे करके चूल्हे पर लकड़ियों से आंच जलाकर कुछ ही देर में सब्जी तैयार कर लेती है और फिर आटा गूंथकर रोटी बनाना शुरू करती है। कुछ ही देर में दस बारह रोटियां बनाकर वह पसीने में लथपथ हो जाती है। हे भगवान, बारह रोटियां बनाने में पसीना आ गया, हजार रोटियां बनाने में कहीं मुझे अम्मा याद ना आ जाए। मुझे कोशिश तो करनी होगी। एक तो इस चूल्हे का धुआं भी आंखों में घुस रहा है। आहा, जल्दी जल्दी बना लेती हूँ। ये कहकर पल्लवी रोटी बनाना शुरू करती है और 20 मिनट में जल्दी जल्दी 200 रोटियां ही बना पाती है। इतने में आटा खत्म हो जाता है और अनीता आती है। अरे 10 मिनट बचे हैं, बना ली तुमने हजार रोटियां? दीदी अभी तक सिर्फ 200 रोटियां ही बना पाई हूँ और सब्जी तो बना ली है मैंने, आटा खत्म हो गया है। क्या इतनी देर में तुमसे इतना ही हुआ? एक रस्म नहीं निभा सकती, माँ जी से डांट खाने के लिए तैयार हो जाओ। नहीं नहीं दीदी, आप चिंता मत करो, मैं बस बना कर ला ही रही हूँ, पर शायद दस मिनट में नहीं बना पाऊंगी बाकी रोटी। वैसे दीदी, घर में हजार रोटियां कौन खाएगा? ज्यादा से ज्यादा बीस तीस रोटी बन जाती। उसकी फिक्र तुम मत करो, खाने वाले बहुत हैं, फटाफट हजार रोटी बना कर लाओ। ये कहकर अनीता चली जाती है। अरे अनीता बहू, ये नई बहू कहाँ है? सुबह से दिख नहीं रही। माँ जी आप तो जानती हैं आज उसकी पहली रसोई है, तो बोल रही थी आप सबको खुश करने के लिए मैं खास चूल्हे पर रोटियां बनाऊंगी, वो भी बहुत सारी। मैंने बहुत मना किया कि रसोई में ही बना ले, लेकिन उसने कहा नहीं, छत पर बैठकर ही बनाऊंगी, तो बस खाना बना रही है, अभी थोड़ी देर में लाती होगी। अच्छा, मुझे ताज्जुब हो रहा है, मेरी अमीर बहू अपने घर में गैस पर खाना नहीं बनाई होगी और वो चूल्हे पर बनाने लग गई। माँ मुझे ये बात डाइजेस्ट नहीं हो रही। मुझे भी। हाँ, आपकी नई बहू ने बता दिया था ना कि मैं क्या और कितना काम करती हूँ, लेकिन आज उसकी भी वाट लगवा ही दूंगी रसोई में। माँ जी आपको क्या लगता है मैं झूठ बोल रही हूँ? अब उसकी इतनी इच्छा है तो मैं मना कैसे कर सकती हूँ? आप लोग यहीं बैठिए, वो खाना बनाकर आ रही होगी।
और कुछ ही देर में सास पल्लवी को खाने के लिए बुलाती है तो वो मुश्किल से सात सौ रोटियां ही बनाकर ला पाती है। उसकी हालत बहुत खराब हो गई थी, फिर सबको खाना परोस देती है। आप सब खाना शुरू कीजिए ना। आहा, खाना खाकर तो बहुत स्वाद आ रहा है और वैसे भी चूल्हे पर बनाया खाना और भी स्वादिष्ट बन जाता है। पर मुझे समझ नहीं आ रहा बहू, तूने इतनी सारी रोटियां और खाना सिर्फ चूल्हे पर ही क्यों बनाया? माँ जी, आप ही तो अब ब, वो माँ जी चाहती हैं तुम एक अच्छी बहू बन जाओ, इसका मतलब ये नहीं कि चूल्हे पर रोटी बनाकर खिलाओगी। ये दीदी अचानक से बदल कैसे गई? अरे अब आप सब खा ही लीजिए, ये तो सिर्फ दिन की पहली रसोई है, रात में भी पल्लवी आपको बहुत अच्छा खाना बनाकर खिलाएगी। क्यों देवरानी जी? हाँ हाँ माँ जी, मैं रात को भी चूल्हे पर ही खाना बनाकर खिलाऊंगी। पता नहीं कैसे दोबारा से हजार रोटी बना पाऊंगी।
पल्लवी, कुछ बोला तुमने? हजार रोटियां?
कहाँ शौर्य, कुछ भी नहीं बोला उसने। अच्छा हुआ किसी को दोनों बार पता नहीं चला कि मैं देवरानी से हजार रोटी बनवा रही हूं। फिर सब खाना खाकर नई बहू को शगुन दे देते हैं। हजार रोटियां ना बन पाने पर अनीता पल्लवी को चमका देती है। साथ ही रात का खाना भी हजार रोटियां बनाने को कह देती है और ऐसे ही शाम से रात हो जाती है। वह चूल्हे पर फिर से खाना बना रही होती है। पहले ही दिन अपनी नाक कटवाना चाहती हो क्या? तुम्हें एक रस्म दी है वो भी नहीं हो पा रही। तीस मिनट में हजार रोटी बनाने की कोशिश करो और इस बार बनाकर ही लेकर आना। ये तुम्हारे पास आखिरी मौका है। ठीक है दीदी। भगवान, मैंने कभी इतना सारा खाना नहीं बनाया। पता नहीं ये कैसा ससुराल है जहाँ तीस मिनट में हजार रोटियां चाहिए। मैं तो आज ही परेशान हो गई। अनीता के जाने के बाद पल्लवी रात का दोबारा से आटा मार कर रोटी बनानी शुरू करती है। एक दो बार चूल्हे पर रोटी सेकने से उसका हाथ जल जाता है, लकड़ी भी चिपक जाती है। पांच सौ रोटी बनाने के बाद उसकी हालत खराब हो जाती है। इतने में सास आती है। बहू, बहुत देर हो गई है, कौन सी बीरबल की खिचड़ी बना रही है जो अभी तक तेरे से रोटी नहीं बना पाई? सबको भूखा मारेगी क्या? माँ जी, आपको रोटी की पड़ी है और आप लोगों की वजह से तीन बार मेरा चूल्हे पर हाथ जल चुका है। अब मैं और हजार रोटी का टारगेट नहीं कर पाऊंगी। पता नहीं कैसी बेकार सी रस्म है आपकी। अगर मुझे पता होता कि आपके घर में ऐसा कुछ भी है तो मैं शादी ही नहीं करती। हद हो गई है। आखिर ऐसे कौन से इंसान है जो तीस मिनट में हजार रोटियां बनाता है? बहू, ये तो क्या बोल रही है? मैंने तुझे हजार रोटी बनाने को कब कहा? आपने ही बोला है, जेठानी जी ने मुझे बताया, तभी तो मैं पागलों की तरह रोटी बनाई जा रही हूँ, सुबह भी और अब भी। क्या बहू, ये तू क्या बोल रही है? ऐसी कोई रस्म नहीं है ना। मैंने अनीता से कहा कि तुझसे ऐसा कुछ करवाए। अनीता, अनीता, फौरन छत पर आ। सरला के चिल्लाने पर घर के सब लोग छत पर आते हैं।
अरे भाग्यवान, क्या हो गया? क्यों चिल्ला रही हो?
क्या हुआ माँ जी? क्या हुआ कि बच्ची, मुझे ये बता, तूने बहू को तीस मिनट में हजार रोटी बनाने को क्यों कही? मैंने तो तुझसे ऐसी कोई रस्म नहीं करवाई। क्यों मेरी बहू को बेवकूफ बना रही है? तेरी वजह से उसका तीन बार हाथ जल गया है। झूठ बोला ना तूने? बोल। हाँ मैंने झूठ बोला, क्योंकि आप सब लोग नई बहू को बहुत ज्यादा प्यार कर रहे थे, इतना सर पर चढ़ा लिया था कि मुझे ही भूल गए। मेरा तो इतना ख्याल नहीं रखा आपने मेरी शादी होने पर, इसलिए मैंने इसके साथ ऐसा किया। जरा सी बात के लिए नई बहू के साथ ऐसा किया, तुझे शर्म भी आ रही है? माफी मांग उससे। अरे वो तेरे जितनी परफेक्ट नहीं है, और शादी के बाद एक दो दिन उसे प्यार कर लेंगे तो तेरी इज्जत थोड़ी ना घट जाती। या तो तू बहू से माफी मांग, या अब तू हजार रोटी बनाने की तैयारी कर। क्या माँ जी, हजार रोटियां तीस मिनट में? नहीं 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 माँ जी, मुझसे नहीं हो पाएगा। पल्लवी मुझे माफ कर दो, मैंने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया, मुझे अपनी गलती का एहसास है। आप बड़ी हैं इसलिए मैं आपकी पहली गलती को भुला रही हूँ। आइए अब गले लग जाइए। देवरानी जेठानी एक दूसरे के गले लगती हैं और जेठानी देवरानी के हाथों पर दवाई लगाती है और नंद सबको खाना परोसती है। फिर सब एक साथ खुशी खुशी रहने लगते हैं।